जाहिन आप सबीको स्वागत है आपका तेज़स सेंशेर मिश्र में आज की क्लास में लोग एफ्सिय औड विच्व यानी फिल्ड क्राफ्ट न वेटट क्राफ्ट इस चरहेंगे है हुए आपका सकेंड पाइं कल की कल कра चुका है क्ल कजुले के या फोरियो केर dos कि कर दिये और इस टॉपिक से 25 मास के क्वेश्चन आपके NCC एक्जाम में पूछे आते हैं यह NCC, AB और CISRAFT एक्जाम 2022 के लिए होगा बाकी के सारे टॉपिक्स मेंने इससे पहले जोते सारे अप्लोड कर दिये आप लोग सारे क्लास कर लेंगे अच्छे से यहां पर सारे सारे क्वेश्चन आपके सारे अपको दोनों में नॉबर क्लास्ट या फिर दिसंबर अश्राटिंगर दोनों एवलेबर कर दूँगा जिसमें आपका PDF, Pre-Course होगा जिसमें आपका main Practice Set paper होगा Topic 커피 और model baik firs के practice होगा róज कि आपको टॉपक्त भाई सारे नौटस होंगे यह मटर पीपर सोगा और जितने भी कोश्चन अब तक फूचे के सारे होंगे प्रिवीज एर के क्वेश्चन जो लोग चनल को तक सब्स्राइब नहीं कि आप चनल को सब्स्राइब करके बेले करेश करें ताकि जब भी कलास हो वीडियो प्राइब आपको नौरिफिकेशन में तरहे हैं रोजान आपकी कलास 7 बज के 15 में पर ही होगी और यह अपको रित्त चलेगा अधी रेगुलर और स सारे टपिक में पास होनाते एगजाम पास करने के लिए साथ पंदर में रोजाना कलास हो वीडिन टाइम में अभी रेगुलर अब साथ पंदर में समय सायंगे चलिए शुरू करते पोष्टन आज सर फर्स्ट कोष्टन है पेट्रोलिंग क्या होता है वाट इस पेट्रोल पेट्रोलिंग का सिंपल सा डिफिनिशन है इसका अंतर लोगा पैदल चल कर अथवा किसी हल के वाहन पर घुमते हुए किसी छेतर की निगरानी करने को पेट्रोलिंग करते मतलब या तो किसी गाड़ी पर या फिल पैदल किसी निश्चित एरिया में घुमते हुए उस एर पेट्रोलिंग का उधेर से सत्रू के विशे में जनकारी प्राप्त करना और सत्रू की पेट्रोलिंग से अपनी सेन इकाई का बचाव करना यानि कि जो लोग पेट्रोलिंग पे जाते हैं वो एनेमिक यानि सत्रू की जनकारी इंफॉर्मेशन कोलेक्ट करते हैं और अपनी से है उसके पास वो कितनी संख्या में है उसके पास किस तरह के वेपन्स हथियार है ततक आप यूद पर विजय हाच नहीं कर सकते तो इस इन सब बातों की जनकारी पेट्रोलिंग के द्वारा प्राप्त होती है तो यह पेट्रोलिंग का में पुदेश से है कि कोश्चन वार 33 त टारगेट कितने तरिकों से हम लोग हांट करते ज्याद करते इसका अंत्रों का फर्स्ट पॉइंट आमरुख चुनका छोटे छोटे चोटे टुकड़ों में बाटका थर्ड जमिनी निसान के द्वारा पूर्थ डिगरी के द्वारा है यूज ऑफ कमपास और फिफ्थ जिए और स्राटिंग में चेपर करका होता है सारे मेरे पर कार बता से और इसकर्मसर पर बात हो वर संवटायर फायर ऊड़ार कितिले परकार करता है क्योंfolgsta योजन इसके दौ है आप अपने PIS आप से पूछ लेंगे वो आपको जो मतायेंगे आपको वह ही लिखेंगे ठीक है याँ आंसर होगा या चारपकरका होता है, गृुरुपिंग फार, जिरोईंग फार, अब्लिकेशन फार और कफ़्सिपिकेशन वैसे आप यही लिखेंगे ठीक है मैक्सिमम जगा इसी पर आंसर आपको मिलता है मतलब दो नो ठीक है बैट मैक्सिमम जगा यह दो टाइप सी आंसर सही होता है ठीक है कांसेंट्रेटेड और डिस्ट्रीटेड यानी सकेंडरी तोर वितिरित फायर बट आप याद इसको भी रखेंगे आप यह यह स्टाप से पूछ लेंगे इससर फायर कितले प्रकार्ट का होता है और उसके बाद आपांसर लिखेंगे पॉर्चनमा 37 order of fire control क्या है यानी fire control order किस प्रकार से होता है कैसे होता है इसका आंसर होगा इससे हम लोग grid के नाम से याद रखते है यह इसका formula यह टरीक है grid से याद रखते है जिसमें G मतलब group firing group का नाप R का मतलब range होता है firing की range और T type of firing firing का परकार आपको answer में इतना लिखना होगा इससे हम लोग grid के नाम से याद रखते है और इतना point G for group R for range I for indication of target question 38 fire control order कितने परकार का होता है fire control order चार परकार का होता है इसमें मतलब दोनों same है 1st मौके का 2nd तयारी का 3rd सुचमा fire और 4th पूरा fire यह fire order 4 परकार का fire control order फूल fire order इंग्लिस में लिखे तो delayed fire order opportunity fire order और free fire order यह 4 परकार का होता है fire control order question 39 field signal से आप क्या समझते what do you mean by field signal इसका आत्रोगा use के समय मैदान में प्राय विभीन संकेत बोल संकेत बोल कर देने के स्थान पर बीना आवाज किये अत्वा संकेतिक पच्चियों की बोली में city बजा कर किये जाते है कहने का मतलब है field signal का मतलब field मतलब है आप यह उदस्तल से ठीक है तब उदस्तल में अगर बोल कर इसारा करते हैं किसी को आवाज लगाके तो फिर आपोनेट यानि आपका सत्रू को पता चल जाएगा इसलिए वहाँ पे बोलने के स्थान पर बीना आवाज किये अत्वा संकेतिक पच्चियों की बोली में city बजा कर किये जाते हैं अधिकतर विभीन पर करते हाँ सिला कर राइफल दिखा कर किये जाते हैं फिली सिला अधिका आवाज ता maximum हाथ की ही शारों से या फिर राइफल का उसमें अपना परवर्ड होता है किस तरह से राइफल किया तो क्या ही शारों होगा तो उसके अनुसार राइफल और हाथ द्वारा यह तीन परकार कहता है हाथ हो द्वारा संकेत यानि with hand Second, सस्त्रो द्वारा संकेत यान with weapons और third, CT द्वारा संकेत यान with erzählt फिल चेनल तीन परकार से हाथ हाथ द्वारा, weapons द्वारा और CT द्वारा Question number 40, Platoon formation की संड़ चनावा आए तो Platoon formation तीन परकार से होता है प्लाटून का एक सेक्षन आगे और दो सेक्षन पीछे चलते हैं यह फर्मेशन आगे बढ़ने के लिए उत्तम है मतलब हमला करने के लिए और इसमें दो सेक्षन आगे राता है त्रिय अपफ़र्मेशन इस संरचना में तीनो सेक्षन साथ सा चलते हैं यह संरचना बढ़ा आख्रमार करने के लिए उत्तम है इसकी गोलिबार के शमता आधिक होर्ती है मतलब 1-up formation का सीधा मतलब में एक सेक्शन आगे चलता है बागी दो सेक्शन पीछे 2-up formation में दो सेक्शन आगे एक सेक्शन पीछे और 3-up formation में तीनों सेक्शन साथ चलता है हुड़ी है हमला करने के लिए बड़ा अक्रमर करने के लिए सबसे उत्तम होता है कि इसकी फायर क्रेंज यानि गोलिबारी की छमता अधिक होती है कि तीनों सेक्शन एक साथ फायर करता है पोस्चन में 41 बैटल प्रोसीजर चे आप क्या समझते है इसका अंतर होगा यूद की तयारी करने की विदिये यह एक यूद की तयारी करने की विदिये इसके अंतरगात एक सेना कमांडर रेकी करके योजना बनाता है अधेश जारी करता है और यूद सम्वंदी कारों की मतलब बैटल प्रोसीजर यूद की पूर्ण रूप से तयारी करने की विदिये जिसके अंतरगात एक सेना कमांडर रेकी करके प्लान बनाता है योजना बनाता है अधेश जारी करता है अपने प्लाटून को अपने जवानों को और यूद सम्वंदी कारों की सुची तयार क आर ओ एफटी गुरूप आप इसको याद राखेंगे आर ओ एफटी से ठीक है यह आपको आपको नोट करने है बाकि मैं आको सारा पीडियेक में अचे से ब्लेबल करना है ठीक है आर ओ एफटी इसमें आर का है रेकी गुरूप यानि रेकी गुरूप इसका कार्य है इस ग स्ट्रेक्षन कमांडरं और मो टार Приляोकेट लॉंट्र कमांडर्र और रंवुते हैं ौट्र होता हैं फार्टिंग में इस ग्रूप में फ्लाटून इस खरby कर्मी और थी proto section के जवान होते हैं और last टीफोर ट्रांस्पोर्ट ग्रूप इस ग्रूप में सेन परिवहन से समनीत कर्मी वो जवान होते हैं ROFT का full form में पूछता है तो इसका full form मता है रहकी order firing transport रहकी order firing और ट्रांस्पोर्ट ठिक है Question 43, Battle Drill का महत्व क्या है, Party the importance of Battle Drill इसकांसर का first point, सुचना परिवह है, यानि Information, Appreciation Second, गोली बारी और चाल, यानि Fire and Movement, फड़ मौखी का देश, यानि भरवन orders ये Battle Drill का importance है Question 44, गोली बारी और चाल के सिधान्त के, यानि Fire and Movement के सिधान्त बताने है First, सबसे पर आप देश, गोली बारी चाल के सिधान्त, फ़र्स्ट पॉइंट, एक गोली एक जवन, मतलब एक Fire किया तो एक दुष्मन, ये उसका main motive होता है कि एक Fire किया तो एक सत्रू को मार गिराना है Second, सत्रू के सीर पर निशाना है, हमेशा headshot लेना है, जैसे PUBG वाले खेलते हैं ये फिरीफर वाले, headshot मारो तो जल्दी मढते है तो सत्रू के सीर पर निशाना, और थर्ड, covering fire और आक्रमण के बीच निवन्तम अंत्राल, मतलब कम समय का अंतर होना थी covering fire किसी को cover दे रहे और सत्रू पे आक्रमण करने के बीच काफी कम समय का अंतराल होना थी जैसे आप फिरी fire और PUBG में भी आप देखते होंगे जो लोग खेलते हों काफी लोग खेलते हैं उसमें भी कोई बोलता है के रहे मुझे cover fire दो cover fire दो और फिर आपको उसमें भी हमला करना होता है नेक्स्ट चाल के सिधन तेली movement के सिधान फर्स्ट संगठीत समुव में चले शेकेंड उचीत सनलचना बना कर चले और थर्ड चलते समय एक बार में एक ही एक पर ही भूमी पर रखे ताकि ज्यादा आवाज नहीं और आप असानी सी चल सकते तो ये fire and movement के सिधान थे गोली पारिक किये जाने पर कारवाई करना शेकेंड आकरमाण करना फर्ड शत्रु का पता लगाकर उससे बे असर करना और फूर्थ सेक्षन का पूर्णर गठन तो ये सेक्षन बैटल ड्रिल का चार पार्ट है अब अच्छे साथ रखेंगें कि इन सबका आंसर आपको कही नहीं शेनिको और सस्तरों को इस प्रकार व्यवस्थित करना है कि सत्रु की गतिविधी और आकरमाण को कारगर तरीके से समाब तत्वा नियंतरित किया जा सके ये फिल्ड डिवेंस का मतलब है यहां दो प्रकार का होता है फर्स्ट त्वरित रच्छन यानि क्यूक डिफेंस और शत्रु की गतिविधी और आकरमाण को कारगर तरीके से समाप्त करके अपने आपको मतलब पूरितर से सेफ रखाजा सके यह दो प्रकार का क्यूबिफेंस और डिलिब्रेट डिफेंस नेच्ट आ आमुरुक कीसे करते है और स्टार्टिंग में आ था ना आमुरुक कि टार आपको यहां से यहां तक टार्गेट दिया गया अब आमुरुक का मतलब है कि आपका यह टार्गेट है या फिर कोई भी यह टार्गेट है तो यहां से जो इसके बीचो बीच जो लाइन बलती है जो इसको दो ब्राबर भागम बाट रही है टार्गेट को इसे ही आमुरु चुना जाता है जो दूर हो मसहूर हो और चलने में मझभूर हो मतलब आपको कोई सजीव वस्तु नहीं SLECT करना है अमरुख अगर चुनने को बला जाए ये अपको ये निरजीव वस्त भी बडव वस्तु लेना है इसे पूल हो जाएगा बड़ा पेड हो जाएगा यह सब था है वह जो दूर हो मसभूर हो और चलने में मजबूर हो उससे आमरुक शुनत बोश्चलमा 49 पेट्रूलिंग के मूखे 3 चलं बावोतें अनेसर पेट्रूलेंग के मूखे 3 चलं बावाम्ष फिपटी फाइर कंट्रोल अडर क्या है इसका बावाम्य कंसे पेट्रोल और यान के दूर मिल ये स्था बावरोत इस होगा फायर कंट्रोल ओडर और सही फायर ओडर देने की जिमेवारी फायर यूनिट कमांडर की होती है लेकिन इन ओडर की सिखलाई सभी जवानों को देना चाहिए ताकि पतलब फायर कंट्रोल ओडर की जनकारी सभी जवानों को सभी सोल्जर्स को होनी चाहिए क्यों होनी चाहिए फाइर उनिट कमांडर की कैजुल्टी होने पर कोई भी जवान उसकी जगा काम कर सके है, अगर ग्रूप कमांडर की कमी हो तो जवानों को ही यह अटिवटी करनी पड़ती है, और फाइर कंट्रोल का फाइदा उठाने के लिए टार्गेट का सही बयान और उनको पहचाने की स इतना लिखने से फुल्माक्स नहीं लेगा, तो आपको यह भी पॉइंट्स लिखने हो, ठीक है, प्वेश्चनमा 51, फाइर इउनिट क्या होता है, इसका अंत्र होगा, फाइर इउनिट उस हथ्यार बंद टोली को कहते हैं, जो एक कमांडर के हुक्म से फाइर करती है, आम इसके फाइर पर कंट्रोल रखता है, अब यह आपको देखा था फाइर इउनिट क्या हता है, तो फाइर इउनिट उस हथ्यार बंद टोली को कहते हैं, जो एक कमांडर के हुक्म से फाइर करती है, और आमतर पड़े एक सेक्शन मतल इसमें दस ही जवान होते हैं, प्वेश किस हथ्यार से और कितने तदाद का फाइर डाला जाए, शेक्शन कमांडर को फाइर डिरेक्शन ओडर अपने प्लाट्यून कमांडर से निता है, मतलब फाइर डिरेक्शन ओडर का मतलब है, यह फाइर इउनिट कमांडर के सिनियर कमांडर उन्हें ओडर करते हैं, और वो या उसे बाता है कि यहुको बर टोले बटाते हैं कि आपको कीन-कीन टार्गत एपर क्यंट किस किस incorp died में किसी मट्यूस टार्गत पर किस न nor किस भातियार से और कितना फाएर कितने मात्रामें फाइर डालना है तो यह होता है fire direction order next question में 54 fire control order क्या होता है यह वह हुकम होता है जो एक fire unit कमाड़र fire डलवाने और उस पर काबू रखने के लिए fire unit को देता है तो यह fire control order होता है question में 55 arc of fire क्या होता है what do you mean by arc of fire इसका अंसर होगा यह वह इलाका होता है जिसके अंदर target को बरबाद करने की जिम्मेवारी एक unit को दी जाती है यह इलाका बाएं और दाहिने हदू से जाहिर किया जाता है यह arc of fire होता है question of physics fire control order के वसूल क्या होते है इस कांसर का first point fire हमें साथ दुसमन को मा डलने और उसको डराने के लिए किया जाए second emulation की बचात का ख्यार रखना चाहिए मतलब यह नहीं कि आप अल्दू के बस fire किये जा रहे तो emulation की बचात का ख्यार रखना चाहिए third fire discipline का खास दियान रखा जाए यह fire control order के वसूल है पचल में 57 fire control order कैसे देने चाहिए मतलब किस प्रकार से इस कांसर का फर्स्ट पॉइंट हुक्म शाफ धीरे और कम लफजों में देनी चाहिए second आवाज इतनी हो कि असानी से सुनाई दे मतलब सभी जवानों को सुनाई दे third point और fourth भुशन में 58 आप क्या समझते है इसकी जरूरी बाते कौन कौन सी है इसका अंसर होगा कमांडर की तमाम करवाई और troops की deployment कम से कम हुकमों के जरीए और जल्दी करने को battle procedure करते है यह warning order मिलने से farming of place यानी AFF में deploy होने तक की drill है इसकी जरूरी बात है first point कमांडरों को बड़ी खबर और जरूरी मदद जल्दी से मिल जाए ताकि अगली करवाई का फैसला कर सके second, कमांडरों को अपने junior और senior कमांडर के साथ मिलाया रखना चाहिए और third, छोटे कमांडर को उपर वाले कमांडर के नजदी करहना चाहिए और headquarter और sub unit को ऐसे गुरूपों में बाटा जाए कि आदेश को जारी करने और deployment की करवाई बीना देरी खबज मतलब जल्दी बजाए तो यह battle procedure का मतलब है और इसकी यह तीन जरूरी बाते है question 59, ORF से आप क्या समझते हैं? ORF का full form है objective, root, fire plan अब जानते हैं कि वो का मतलब और R का मतलब क्या है? वो का मतलब है objective यानि वह जरूरी जबिंग जिस पर कभजा करने की योजना बनाई जाती है यानि target है और R है root, objective तक पहुचने के रास्ते जहां तक हो सके इसके RL कौभर होने चाहिए और रुकावर्ट कम होनी चाहिए और एक मतलब fire plan, supporting हतियार इस परकार से लगाया जाए कि उन से attacking troops को ज्यादा स्यादा नुक्सान और objective तक fire support मिल सके ये ORF का मतलब है नेक्स्ट है question number 60, main parts of field craft यानि field craft के मुख्य भाग क्या है इस console का point system में first point दूरी का अनुमान लगाना यानि judging distance, second RLN यानि taking covers, third छला वरान एवां छिपाव यानि camouflage and concealment, fourth लच्छे को पहचारना हता संकेति यानि recognition, indication of target, fifth गोली बारी और चाले यानि fire and movement और sixth छेतर संकेति यानि field skills ये सारे points आपको इसमें पढ़ने के मिले ना field craft में तो ये field craft के main parts है अगर आपको ये नहीं बताया जाता अभी तो आप जब ये question कुछता main parts of field craft तो आप लिखने में आपको problem होती बट अभी बता दिएगा तो आप आसानी से लिख लेंगे क्यारे यारे ये तो सम्में ने पढ़ा हुआ है इसमें जो main topic है मेन इसका जो topic है हुआ ही है field craft का field of fire क्या होता है इसका अंसर होगा field of fire उस इलाकों कहते हैं जिस पर किसी भी दीशा में किसी भी हतियार का कारगार fire डाला जा सकते हैं उसे field of fire कहते हैं और question 62 section formation से आप क्या समझते what devil में section formation इसका अंसर होगा youth के समय सत्रू सेना पर अधिक्तम गोलीबारी करने उनकी गोलीबारी के दीशा पहचानने वह उनमें उससे बचाव करते हुए अपने section पर पूरा नियंत्रा रखने के दिरिश्टी से विवेन प्रकार की section formation बनाने की जनकारी होना अती आवस्या कि मतलब जैसा situation वैसा section formation करें से टाय पता है ना situation करनूसर आपको पूरी जनकारी होनी चाहिए कि अपने section को बचाव करते हुए जोसमन की गोलीबारी उस पर fire करते हुए उसके fire से बचते हुए आपको कॉंसा section formation करें पराया सवी सेक्षन फ़र्मेशन में दीन के समय जवानों के मध्द परस पर 15-25 गज की दूरी होनी चाहिए पतलब एक सेक्षन में दो जवानों के बीच 15-25 गज की डिस्टेंस होनी चाहिए इसके साथ साथ जवानों को एक सिधी लाइन में ना चल कर टेडी मड़ी लाइन में चलना चाहिए तो यह होगा श्रेक्षन फर्मेशन का मतलब इस टोपिक से टोटल आपके 62 कोश्चन फिल्ड क्राफ्ट और बेटल क्राफ्ट इतना कोश्चन किसी में नहीं है अपर सारे कोश्चन असे रच्चे सहाथ करेंगे रोजाना आपकी क्लास से 7 बज के 15 मिनट पे रेगुलर अप्रील तक चलेगी और जैसे अभी नमबर नहीं करेंगे शुबह में कितने बाजी कलास होगी तब मैं आपको बता दूंगा और जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आप सब्सक्राइब बाइक के बेल आकम प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन में नित रहे है जब भी कलास वीडियो अप्लोड करू और पीड सब्सक्राइब अच्छे से त्यारी करें इस तर सापको शारी जनकारी देते रहूंगा चिरी मिलते कल नेर्स्ट कौन सा टोपिक होगा सायज इंट्रोडक्शन टू इंफेंटरी वेपन्स होगा चिरी ठीक है मिलते है आज के लिए इतना है सब्सक्राइब धन्नवाद जै इंट्सक्राइब टूजब गएड़ था लोगा टूब करें इंट्सक्राइब आधे वेज़ घ्यारी करें दो शाव्ड़क्शन टूब कर दो आगिए जिए एंट-षफ मॉण फ्यारी ड्टक्वरबून टूबूट्